गुड मॉर्निंग डियर स्टुनेंट्स बेटा आज हम वक्षिट एट स्टार्ट करेंगे जो हम युनिट 4 कर रहे थे उसकी वक्षिट 8 बेटा उसमें क्या है हमारे पास ब्लैंक्स हैं जो हमने अभी मल्टिप्लिकेशन सीखा था सेम बैसे ही ब्लैंक्स हैं बिटा बस ब्ल बादिया था कि देखिए इधर कि जब आप किसी भी चीज को मल्टिप्लाइ करते हो कि अगर आप 2 को 3 से मल्टिप्लाइ करते हो इस इक्वल टू डैश मल्टिप्लाइ 2 ठीक है जब यह इक्वल का साइन आ जाता है तो आपके जो 2 और 3 इस साइड है लेफ्ट हैं वही तो यहाँ पर क्या जाएगा आपका 3 आ जाएगा ठीक है ना मिटा इस तरह से आपके जो है आपने ये इक्वल करने हैं सेकिंड प्रोपर्टी क्या थी कि जब आप किसी भी चीज को 0 से मल्टिप्लाइ करते हैं तो वह हमेशा 0 बन जाता है और जब आप उसे 1 से मल्टिप् 5 is equal to dash multiply 4 by 5 देखिए 4 by 5 तो है दोनों side अब क्या नहीं है इस side 1 by 2 यानि कि यहाँ पर क्या जाएगा 1 by 2 7 by 9 को किसे multiply करें कि 0 आ जाए 7 by 9 को किसे multiply करोगे 0 से ठीक है ना आप देखिए 1 by 2 multiply 1 by 3 multiply 1 by 5 ठीक है यहाँ पर 1 by 3 1 by 5 तो है क्या रह गया यहाँ पर 1 by 2 इस तरह से 2 and 5 by 7 को किसे multiply करें कि 0 आ जाए 0 से चीक है ना किसी भी चीज़ को 0 से multiply करोगे हमेशा answer 0 इदर देखिए 7 by 13 multiply dash is equal to dash multiply 9 by 17 9 by 17 इस साइड है तो इस साइड नहीं है 9 by 17 तो यहाँ आ जाएगा 9 by 17 अब 7 by 13 इदर है तो यहाँ पर देखो 7 by 13 आ जाएगा देखिए 1 and 1 by 2 को किसे multiply करोगे कि 1 and 1 by 2 आ जाए 2 को 1 से multiply करते हैं तो 2 आता है 1 and 1 by 2 को 1 से multiply करोगे तो 1 and 1 by 2 आएगा 5 by 6 को 1 से multiply करोगे तो क्या आएगा बटा 5 by 6 ठीक है next 1 से multiply करोगे तो same answer आता है यानि कि 15 by 28 15 by 28 ठीक है बटा next देखिए 2 by 5 इस side है left hand side check करो 2 by 5 क्या left right hand side 2 by 5 है नहीं तो यहाँ क्या जाएगा 2 by 5 आप देखो यहाँ पर 3 by 7 right hand side 3 by 7 है लेकिन left hand side 3 by 7 नहीं है ठीक है तो यहाँ पर आ जाएगा 3 by 7 clear है बटा तो इस तरह से आपने यह जो है blanks करने है blanks तो मुझे लग रहा है कि आप एक ही बार properties को learn करोगे और आप blanks को कर सकोगे बटा चीक है यह थी आपकी worksheet 8 बटा आप इसे अच्छी तरह से जो है properties को learn करके करोगे जुरूरी नहीं है कि आपके बास statement यहीं आए statement कोई भी आ सकती है बटा केवल आपको properties लर्न होने चाहिए ठीक है बटा तो आप वक्षिटेट करोगे okay बटा